सरोकार।
विदेश मंत्री एस जयशंकर ने थाईलैंड के हिंदू मंदिर में दर्शन किए। संयुक्त आयोग बैठक में हिस्सा लेने पहुंचे हैं विदेश मंत्री। सीएम अशोक गहलोत बोले, बच्चे की मौत से पूरा देश आहत, ऑफिस स्कीम में लिया गया केस। कर्नाटक में स्कूल कॉलेज सरकारी हो या गैर सरकारी, अब रोजाना राष्ट्रगान अनिवार्य, आदेश हुआ जारी। देश में फिर बढ़े कोरोना के मामले, 24 घंटे में 12,608 केस, कम हुए सक्रिय मरीज। जिम्बाब्वे की बल्लेबाजी शुरू, केएल राहुल ने जीता टास्क। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। गाजीपुर में बाहुबली मुख्तार अंसारी के करीबियों पर ईडी की तरफ से कार्रवाई की जा रही है। जानकारी के मुताबिक सांसद अफजल अंसारी के आवास पर छापेमारी की गई। ईडी ने अफजल के दिल्ली आवास पर छापा मारा। आपको बता दें कि मुख्तार अंसारी के अफजल अंसारी बड़े भाई हैं। इसके साथ ही लखनऊ, गाजीपुर, मऊ में कई ठिकानों पर भी ईडी की तरफ से छापेमारी की गई। मुख्तार अंसारी के करीबियों के यहाँ भी छापेमारी की जा रही है। लखीमपुर में संयुक्त मोर्चा की तरफ से धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक केंद्रीय गृह राज्य मंत्री टेनी की बर्खास्तगी को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये धरना प्रदर्शन 75 घंटे तक चलेगा। इसके साथ ही जेल में बंद किसानों की रिहाई की मांग कर रहे यूपी, पंजाब, हरियाणा समेत कई प्रांतों से किसान आकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
तो मांग हमारी ये है कि अजय टेनी मिश्रा उसकी गिरफ्तारी हो, वो बर्खास्त हो। 120 बी का मुलजिम है तो कोई भी मुलजिम देश का गृह राज्य मंत्री नहीं रह सकता, उसको पुलिस अरेस्ट करे। दूसरा है यहाँ के गन्ने का भुगतान का मामला है, उसका समाधान हो। बिजली का बड़ा मामला है पूरे उत्तर प्रदेश का। एमएसपी गारंटी कानून देश का सवाल है।
सुल्तानपुर सांसद मेनका गांधी अपने संसदीय क्षेत्र के अंतिम दिन के दौरे पर थी, जहां उन्होंने कूड़े भरे गणपतगंज और दलियार ब्लॉक का औचक निरीक्षण किया। वहीं सरकार के निर्देश पर ब्लॉक आवास दिवस पर आयोजित कर रहे लोगों की फरियादें सुनी, लेकिन आयोजन से अधिकारी नदारद मिले, जिसके बाद सांसद ने फोन कर उन्हें फटकार लगाई।
राजधानी लखनऊ के आशियाना क्षेत्र में ट्रैफिक पुलिस के सिपाही पंकज पांडे ने बगैर किसी परवाह किए उफनाती नहर में कूदकर एक युवक को बचा लिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जानकारी के मुताबिक आशियाना थाना क्षेत्र के पकड़ी पुल पर सिपाही रोजाना की तरह ड्यूटी पर मुस्तैद थे। इसी दौरान एक युवक बहती नहर में कूद जाता है। हमीरपुर में यमुना और बेतवा नदियां उफान पर हैं। दोनों नदियां का जल स्तर तेजी से बढ़ रहा है। प्रशासन की तरफ से बाढ़ आने की सूचना और अलर्ट पहले ही निचली बस्तियों और नदियों के तटबंध वाले गांवों को दिया जा चुका है। जानकारी के मुताबिक नदियों का बढ़ता जलस्तर 100 मीटर के पार हो चुका है, जिससे गांव समेत शहर मुख्यालय की निचली बस्तियों में घरों में पानी भरना शुरू हो गया है।
खाने तो तरह तरह हैं, बाढ़ आ गई तो लोग घर में पूरा बाढ़, घर में भर गया पानी पूरा, कोई व्यवस्था नहीं है, ना कोई देखने वाला कोई सुनने वाला।
अभी बाढ़ अगर और बढ़ती तो क्या करेंगे आप लोग?
कहाँ करेंगे भैया, डेरा वेरा बांध बूंद के अपना रोड में लेटेंगे या क्या करेंगे।
गोंडा केंद्रीय विद्यालय अधिकारी मनकापुर एक शख्स को तालिबानी सजा देने का मामला सामने आया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिस पर एसपी आकाश तोमर ने संज्ञान लिया और पुलिस ने 4 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है।
थाना मनकापुर अंतर्गत केंद्रीय विद्यालय आईटीआई मनकापुर के एक छात्र को सोशल मीडिया द्वारा एक वीडियो प्राप्त हुआ है, जिसमें उसके साथ मारपीट की जा रही है। ये घटना कुछ दिन पुरानी है। तत्काल अभियोग पंजीकृत करके इसमें 4 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे जो विधिक कार्रवाई है वो की जा रही है।
फर्रुखाबाद में बरेली हाईवे पर कार और रोडवेज बस की जोरदार टक्कर हो गई, जिसमें कार सवार सीओ सिटी सुनील दत्त घायल हो गए हैं। साथ ही हादसे में कार चालक सिपाही और गनर बाल बाल बच गए। वहीं सीओ को मौके पर मौजूद पुलिस ने लोहिया अस्पताल में भर्ती कराया है, जहां पर उनका इलाज चल रहा है।
हमारे पास अभी एक सीओ सिटी आए पीलीभीत के, उनका नाम है सुनील दत्त, 56 उम्र। वो एक्सीडेंट दुर्घटनाग्रस्त हुए हैं और उनकी छाती में दर्द है, तो हमने उन्हें एक्सरे प्रिस्क्राइब किया है चेस्ट का। अगर उनकी पसली में फ्रैक्चर होगा तो हम उन्हें फर्दर रेफर करेंगे। बाकी उनका प्राथमिक उपचार कर दिया गया है यहाँ लोहिया में, बाकी वो इस समय स्टेबल है।
फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।